ऑलमोस्ट डेफिनेट है कि रशिया का luna 25 हमसे पहले लैंड करेगा। ये देख के काफी लोग दुखी है कि ये इसरो का रिकॉर्ड चुरा रहा है वगैरह वगैरह। ये हमें थोड़ा डीपली समझना होगा। इस वीडियो के चार पार्ट्स होंगे। सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करूंगा कि क्यों वो एक दिन या दो दिन पहले लैंड कर रहे हैं हमसे। सेकेंडली, ये क्यों मैटर नहीं करता है। थर्ड, ये जो फर्स्ट टू पार्ट से डिसअपॉइंटेड हुए उनको थोड़ा मटेरियल दूंगा खुश करने। और फोर्थ फोर्थ पार्ट है नहीं, चलिए जानते हैं क्यों लैंड कर रहा है पहले। उससे पहले वो समझने के लिए मतलब हमें उनका लैंडिंग स्पॉट्स देखना होगा। ये देखो आपके स्क्रीन के ऊपर उनके लैंडिंग स्पॉट्स है, जो पिन्स है। राइट वाला पिन जो है वो luna 25 का है, 69 डिग्री साउथ और 43 डिग्री ईस्ट। और जो लेफ्ट वाला पिन है वो चंद्रयान 2 का है, जो है 69 डिग्री साउथ ही पर 32 डिग्री ईस्ट। अब अगर आप मून का सनराइज देखो या जो फेजेस आते हैं मून के, वो मून के राइट से लेफ्ट को आते हैं। तो अगर यहाँ पे एनिमेशन में देख रहे हो, इसका मतलब ये है कि luna 25 के लोकेशन पे सबसे पहले सनराइज होगा, ठीक है। अब कुछ लोग कंफ्यूज होंगे कि सनराइज का क्या रिलेशन क्या है इसके। सनराइज का रिलेशन ये है कि चांद के ऊपर एक डे होता है 14 अर्थ डेज, यानी जब धरती पे 14 दिन होंगे तो वहां एक दिन होगा। ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि इन मिशंस को पूरा साइंस इंस्ट्रूमेंट्स को यूज करने मेक श्योर करना होगा कि वो पूरा 14 डेज ऑफ सन यूज कर पाए, क्योंकि ये सोलर पावर्ड है राइट मोस्टली। अब हाँ, ये एक्सेप्शन है कि रशिया के पास एक रेडियो एक्टिव हीटिंग यूनिट है जो इसे गर्म रखेगा रात में। जब मतलब जब ये रात होती है चांद पे तो बहुत ठंडा होता है, बहुत हाई चांसेस है कि आपका लैंडर मर जाएगा। पर फिर भी रशिया चांस नहीं ले सकती क्योंकि वो बैकअप ऑप्शन है राइट। तो फर्स्ट 14 डेज मेक श्योर करना चाहते हैं पूरा साइंस मिले। Chandrayaan 3 का भी सेम है। Chandrayaan 3 का ट्वेंटी थर्ड अगस्त फर्स्ट डे होगा मून पे, फर्स्ट मतलब स्टार्ट होगा डे का मून पे, और वो मेक श्योर करना चाहते हैं उन्हें 14 डेज मिले। Chandrayaan 3 के केस में और भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसके पास कोई न्यूक्लियर हीटिंग यूनिट नहीं है, वो बहुत हाई चांसेस है वो नहीं जी पाएगा आफ्टर नाइट। तो जब एक महीने बाद सन आएगा वापस, शायद वो ना उठे, और रशिया का मोस्ट लाइकली उठेगा क्योंकि वो एक साल के लिए रेटेड है उस न्यूक्लियर हीटिंग यूनिट के साथ। बट then again हम अज्यूम कर रहे हैं यहाँ पे मिशन सक्सेसफुल होगा। और ये क्या मतलब रशिया का 50 साल, ऑलमोस्ट 50 साल बाद, 47 इयर्स के बाद मिशन हो रहा है। काफी सारे लोग रिजाइन किए होंगे, इंस्टीट्यूशन नॉलेज लूज हुआ होगा, टीम नॉलेज लूज हुआ, तो हर हर मून मिशन पे चांसेस होते हैं वो फेल हो। तो हाँ, ये पूरा वीडियो अजम्पशन है कि दोनों सक्सेस होंगे। तो साइंटिफिकली ये सेंस करता है लूना का उस दिन लैंड करना, ठीक है। इन दोनों के बीच का डिस्टेंस 120 किलोमीटर अगर मैंने नहीं बोला तो। अभी क्या प्रॉब्लम है रिकॉर्ड्स के साथ? अभी प्रॉब्लम यह है कि लोग जब उन्हें कॉम्प्लेक्सिटी नहीं बता किसी चीज की, किसी मिशन की या इंजीनियरिंग की, वो जो भी नियरेस्ट डम्बेस्ट या मोस्ट सिंपलेस्ट चीज है उसको आके चिपक जाते हैं। जैसे जब Chandrayaan 3 लॉस्ट हुआ, लॉस्ट नहीं सॉरी लॉन्च हुआ, तो सब बातें कर रहे थे 600 करोड़ की, 600 करोड़ की, क्यों मैटर करता है राइट। सिमिलरली रिकॉर्ड्स भी मैटर नहीं करने चाहिए। यहाँ पे हम अपनी इंजीनियरिंग पावर्स दिखा रहे हैं और साइंस कर रहे हैं। कुछ लोग को लिटरली लगता है कि इसरो वहां बैठ के डिसाइड करती कि क्या रिकॉर्ड फोड़ेंगे इस बार। आपको क्या लगता है चेयरमैन सोमनाथ वहाँ चेयर पे बैठे और बोल रहे कि भाई वीनस मिशन में एटलीस्ट छह रिकॉर्ड फोड़ने पड़ेंगे, वरना जो साहिल राजू है Twitter पे उन्हें क्लाउड फ़ार्मिंग करने में मुश्किल होगी। रियली मिशन डिजाइन होते हैं साइंस के तरफ़ से और ऑफन डिजाइन होते हैं कि क्या नया साइंस कर सकते हैं। अब नया साइंस करने के इसमें नए रिकॉर्ड्स बन जाते हैं। रिकॉर्ड्स एक कॉन्सिक्वेंसेस नया साइंस करने का, ना कि रीजन। अब आप पूछोगे कि साइंस कौन एक्सप्लेन करेगा जी मैं करूँगा, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो। मैं एकदम डिटेल में साइंस और इंजीनियरिंग कवर करने वाला हूँ Chandrayaan 3 की, कुछ अगले दिनों में वीडियोस आना स्टार्ट होंगे। अब ठीक है, ठीक है, चलो आपको फर्स्ट साउथ पोल लैंड करवाना भी है, पर क्वेश्चन आता है क्या ये दोनों लैंडर साउथ पोल लैंडिंग बोल सकते हैं हम इन्हें? अगर आप देखो जैसे मैंने कहा है 69 डिग्रीज पे, राइट, साउथ पोल कहाँ है 90 डिग्रीज पे, मतलब एकदम नीचे। और रिसेंटली एस्ट्रोनील भाई ने वो मून के ऊपर इंडिया का मैप डाल के भी दिखाया था कि ये दोनों लैंडर चेन्नई के पास आएँगे और साउथ पोल होगा कन्या कन्याकुमारी के पास, जो ऑलमोस्ट 600 किलोमीटर दूर है। अब मुझे बताया लोग आर्ग्यू करेंगे इसके ऊपर कि भाई जीएस ये साउथ पोलर रीजन है, किसने डिफाइन किया पता नहीं, पर है रीजन। अब यही प्रॉब्लम है रिकॉर्ड्स के साथ। अब मैं आपको खुश करूँगा जो भी डिसअपॉइंटेड हुए रिकॉर्ड्स के साथ, मेरे पास तीन है आपको चीजें खुश करने के लिए। एक तो रिकॉर्ड्स का क्या है, रिकॉर्ड्स का जितना रेजोल्यूशन बढ़ा उतने नए रिकॉर्ड्स निकलेंगे, राइट। मतलब गोवा का फर्स्ट क्रिकेटर, साउथ गोवा का फर्स्ट क्रिकेटर, साउथ गोवा में किसी विलेज का फर्स्ट क्रिकेटर, उस विलेज में किसी एरिया का फर्स्ट क्रिकेटर। तो ऐसे आप थोड़ा डीप डाउन करो तो रिकॉर्ड्स आ जाते हैं, राइट। इस केस में एक बड़ा रिकॉर्ड है कि देखो लूना के पास रोवर नहीं है, हम सबको Twitter पे बोल सकते हैं कि हाँ हाँ ठीक है लैंड कर लिया, पर हमारे पास वर्ल्ड का फर्स्ट साउथ पोल रोवर है, ठीक है। सेकंड सेकंड रिकॉर्ड आप बोल सकते हो कि देखो हमारा, आई मीन ये बहुत चाइल्डिश लगेगा, बट उनका 69.32 साउथ है coordinate और अपना है 69.36, तो हम बोल सकते हैं कि हम closest to south pole land कर रहे हैं, आप दूर हो, ठीक है, टेक्निकली स्पीकिंग। और थर्ड थर्ड एक्चुअली बहुत बड़ा बॉम्ब है जो लोग फोड़ सकते हैं बट फोड़ते नहीं क्योंकि उन्हें नहीं पता कि 2008 में चंद्रयान 1 पे इसरो ने ऑलमोस्ट 90 डिग्रीज, मतलब actual like the OG south pole, उस पे एक हार्ड लैंडिंग करवाई थी on purpose, hard lander moon impact probe की। मैंने एक वीडियो बनाया रिसेंटली उसके ऊपर, आप देख सकते हो। तो वो तो मतलब एक्चुअल फर्स्ट वर्ल्ड की फर्स्ट साउथ पोल लैंडिंग है किसी भी देश से पहले। तो अगर आपको ब्रैक करना है उस दिन तो ये सब मैंने आपको दे दिया है, आप नए रिकॉर्ड्स भी बना सकते हो ऐसे कुछ, राइट। तो बस आज के लिए इतना ही था, शॉर्ट वीडियो था इसलिए ये मेंबर शॉर्ट आउट वगैरह नहीं कर रहा वो कल। आ, हाँ बस ज्ञान की गरीब सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। चले गए क्या ये रिकॉर्ड्स वाले चले गए, ठीक है। अब एक बार luna 25 की बात करते हैं क्योंकि मेरे को एक्चुअली वो काफ़ी कूल लगा, इंजीनियरिंग वाइज भी और साइंस वाइज भी काफ़ी इंटरेस्टिंग है luna 25। ये जो आप इमेजेस देख रहे हो ये ब्रोशर के थ्रू है या इनका जो लॉन्च किट है, ये ट्रांसलेटेड लॉन्च किट जो Twitter पे टाइटेनियम एस वी फाइव है उन्होंने बनाया, मैं लिंक कर दूंगा, फॉलो कर सकते हो उन्हें। इंटरेस्टिंग चीज़ ये है luna 25 का अगर आप आर्किटेक्चर देखो तो काइंड ऑफ नीचे का जो प्रोपल्शन मॉड्यूल है जिसमें फ्यूल और इंजन है वो सेपरेट है ऊपर के जो साइंस और इंस्ट्रूमेंटेशन मॉड्यूल है उससे। इसका मतलब ये है कि टेक्निकली आपने एक बार फ्रीज कर दिया डिजाइन तो इसके ऊपर आप अलग अलग चीजें डालते जा सकते हो, जैसे फ्यूचर में रिटर्न व्हीकल या कुछ भी हो, क्योंकि आपका लैंडर प्रूव हो गया, आपका जो प्लेटफॉर्म है वो प्रूव हो गया। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है ये। और सेकेंडली इसका साइंस देखो तो सस्पिशियसली Chandrayaan 3 के तरह है इसका लैंडर का। बहुत क्लोज है मतलब इंस्ट्रूमेंटेशन सूट अब ये हो सकता है क्योंकि ओरिजिनली चंद्रयान टू रशिया के साथ प्लान था, या मे बी नॉट मुझे नहीं पता इतना डिटेल रशिया के अफेयर्स का बट देखते हैं। सबसे पहले तो ये जो उनका लेजर मास एनालाइजर है, जो इंटरेस्टिंगली काफ़ी क्लोज या सिमिलर है इन कॉन्सेप्ट टू अपना जो लिब्स है laser induced breakdown spectrometer but interesting चीज़ क्या है यहाँ पे कि वो इंस्ट्रूमेंट लैंडर पे फिक्स्ड होगा और एक स्कूप होगा साइड में, एक जेसीबी टाइप छोटा, जो मिट्टी निकाल के उसे देगा। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मेरे को वो। और ये इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोमीटर वगैरह तो है ही। फिर एक गैमा रेडिएशन सोर्स है जो अगेन मेरे को क्लोज लगा अपने ए एस पी एक्स इंस्ट्रूमेंट से। उसके बाद मास स्पेक्ट्रोमीटर है। मास स्पेक्ट्रोमीटर इंटरेस्टिंग इसलिए क्योंकि आपको आपने मेरा वो मून वाटर वीडियो देखा है तो वो लफड़ा पता है आपको मास स्पेक्ट्रोमीटर से शुरू हुआ था। तो इसका मेरे को डेटा जानने इंटरेस्टिंग होगा कि ये लूनार एक्सोस्फीयर या लूनार एटमोस्फियर में क्या इसका डेटा निकलता है। ऑफकोर्स ये स्कूप जो मैंने कहा वो तो है ही। प्लस इतने सारे कैमराज है वो आई I mean mean, ये इनका अच्छा लगता है वो मेक श्योर करते हैं कि वो जो भी कर रहे हैं साइंटिफिक वाइज वो अच्छी तरह रिप्रेजेंट कर रहे हैं अच्छी तरह फ़िल्म कर रहे हैं जहाँ भी जा रहे हैं अच्छा पोस्टर्स वगैरह बनाए रिस्पेक्ट है तो यही था आज के लिए। एक शॉर्ट वीडियो ये वीडियो बनाने नहीं था मुझे वो कल का कल के फेलियर वीडियो मतलब वो Chandrayaan two failure explanation video में इतने सारे कमेंट्स आए दिमाग खराब और अभी नहीं करेक्ट करूँगा तो और भी कमेंट्स करेंगे फ्यूचर वीडियोस में। इससे अच्छा इसी वीडियो को विक्टिम बनाते हैं। Bye bye.